हाय एवरीवन, आज के सेशन में आप सभी का स्वागत है। आज की इस वीडियो में जो हम लोग चर्चा करने वाले हैं झारखंड TGT, JSSC TGT के लिए जो न्यू वैकेंसी आने वाली है उस पर हम लोग आज की इस वीडियो में विस्तार से चर्चा करेंगे। जैसा कि आपको पता होगा, अभी वर्तमान में जो 2016 की वैकेंसी है, पिछले साल सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद फिर से जो बाकी के पोस्ट जो वैकेंट रह गए थे उसके लिए प्रक्रिया प्रारंभ की गई और फाइनली जो है इस महीने से लेकर नेक्स्ट महीने तक ये सारी प्रक्रिया को पूरा कर लिया जाएगा और अगले महीने अप्रोक्स सभी छात्रों को जो है ज्वाइनिंग लेटर मिल गया, मिल जाएगा। अब यहाँ पर न्यू वैकेंसी की बात की जाती है कि सर की न्यू वैकेंसी कब तक आएगी, और साथ ही इसमें पूछा जाता है सबसे ज़्यादा क्या सर इस बार जो पैटर्न है क्या उसमें कोई बदलाव आएगा, कोई सिलेबस में कोई चेंजेस वगैरह आएगा। और साथ ही इसमें बहुत सा, चूँकि आप देखिएगा तो 2016 में पिछला वैकेंसी आई थी जो अभी तक वही चल रही है, तो बहुत सारे छात्रों का एज जो है आपका बहुत आगे निकल चुका है, तो क्या वो फॉर्म भर सकते हैं? तो कट ऑफ डेट को लेकर भी हम लोग आज इस वीडियो में विस्तार से चर्चा करेंगे। तो चलिए हम लोग वीडियो को प्रारंभ करते हैं। जितने भी छात्र हमारे इस चैनल पर जुड़े हुए हैं, यहाँ पर आपको टीचर्स से नियुक्ति संबंधित सारे चीज़ अपडेट मिलती हैं, लाइव क्लासेस, रिकॉर्डिंग क्लासेस सभी चीज़ उपलब्ध कराई जाती है। अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे कि सारे नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। और साथ ही वीडियो को और लाइक और शेयर कीजिएगा। और जो छात्र आने वाले परीक्षा पीजीटी जिसका फॉर्म आ चुका है, फॉर्म भरे जा रहे हैं, साथ ही टीजीटी हाई स्कूल जिसका फॉर्म जल्दी आने वाला है, साथ ही जेटेट सहायक आचार्य के लिए तैयारी करना चाहते हैं, तो अभी स्पेशल ऑफर चल रहा है जिसमें कि आपका हर एक कोर्स पर एडिशनल 1500 आपका डिस्काउंट है, जिसमें कि आप बहुत ही कम फीस पर सारे कोर्सेज आप ज्वाइन कर सकते हैं। दोनों पेपर का भी ज्वाइन कर सकते हैं आपका, या फिर आप चाहते हैं कि नहीं सिर्फ हमको सिर्फ सब्जेक्ट टू, जो पेपर टू है मेरा मेन सब्जेक्ट, उसी को भी ज्वाइन कर सकते हैं। अभी टीजीटी के लिए देखिएगा तो जो पेपर टू का है 4800 और दोनों पेपर का ज्वाइन करते हैं तो आपका 7000 के लगभग पड़ेगा आपको। वहीं पीजीटी के लिए आपका 5000 है और दोनों पेपर के लिए 7500 है। ये सारे क्लासेस हमारे एप्लीकेशन SVAROOP Learning App पर उपलब्ध होता है। तो जो छात्र अभी तक उस एप्लीकेशन को डाउनलोड नहीं किए, डाउनलोड करके स्टोर में जाकर कोर्स में रजिस्टर कर लें, या फिर स्क्रीन पर नंबर दिख रहा है उस पर भी कॉन्टैक्ट करके आप अपना एडमिशन करा सकते हैं। सबसे पहले हम लोग यहाँ पर बात करते हैं कि जो टीजीटी, JSSC TGT के लिए जो नियुक्ति होने वाली है 2023 में, पिछला जो वैकेंसी आया था 2016 में, जिसकी प्रक्रिया अभी भी चल रही है। कल ही हमने इस पर जो जेएसएससी के द्वारा जो 5 नोटिस जारी किया गया था उस पर हमने विस्तार से चर्चा किया था कि किस प्रकार आप अपना रोल नंबर देख सकते हैं और उसमें अगर रोल नंबर आपका है तो किस तरह से सारी प्रक्रियाओं का पालन करके आप फाइनल रिजल्ट में शामिल हो सकते हैं।
बहुत सारे छात्र जो इसमें डिस्क्वालीफाई कर गए और 2016 के बाद बहुत सारे छात्र जो है बीएड कर चुके हैं और अभी तक प्रतीक्षा कर रहे हैं कि अगली वैकेंसी आएगी तो हम उसमें अपना भी फॉर्म भरेंगे और एग्ज़ाम देंगे और सफलता प्राप्त करेंगे। और ये जो वेटिंग पीरियड है, आप समझिए कि बहुत सालों से चल रहा है और फाइनली इस साल बहुत ज़्यादा चांसेस है कि जो वैकेंसी है वो जारी किया जाएगा। जैसा कि हमने बताया कि 2016, क्योंकि बहुत सारे छात्र बोलते हैं कि सर कि अब तक तो आ जाना चाहिए था, नियमावली भी बन चुकी है, ये सारी चीज़ें क्लियर हो चुका है, फिर भी क्यों नहीं आ रही है। तो जैसा कि हमने पहले के भी वीडियो में आपको बताया था, क्योंकि अभी 2016 की नियुक्ति की प्रक्रिया चल ही रही है, कितने टीचर अपॉइंटमेंट होते हैं, क्योंकि कितना सीट वैकेंट रह गया वो चीज़ें भी तो क्लियर होनी चाहिए। अभी मान लीजिए टीचर का अपॉइंटमेंट हो रहा है, टीचर वहाँ पर अब अपॉइंट होंगे, ज्वाइनिंग लेटर मिलेगा, तो फिर उसके बाद फाइनली देखा जाएगा कि उसमें कितना वैकेंट सीट है। तो ये प्रक्रिया जो है आपका मई 2023 तक पूरा कर लिया जाएगा। तो इसे देखते हुए ज़्यादा संभावित है कि जून या फिर जुलाई के फर्स्ट वीक तक जो है आपका जो है आपका न्यू नोटिफिकेशन जो है, न्यू वैकेंसी जो है आपका जारी किया जा सकता है। तो जो छात्र इसके लिए तैयारी कर रहे हैं, जो बीएड कर चुके हैं, क्योंकि टीजीटी में जो छात्र नए हैं आपको बता दें, टीजीटी में कम से कम आपका जो मिनिमम क्वालिफिकेशन होना चाहिए, ग्रेजुएशन होना चाहिए, प्लस आपके पास बीएड की डिग्री होनी चाहिए। बीएड आपका अगर सेकेंड ईयर चल रहा है तो भी आप फॉर्म भर सकते हैं जैसा पीजीटी में है, लेकिन ग्रेजुएशन कम से कम आपका कंप्लीट पूरा होना चाहिए, मार्कशीट आपके हाथ में होना चाहिए। बीएड आपका अपीयरिंग भी है तो आप फॉर्म भर सकते हैं, अपीयरिंग को अलाउ किया जाता है जैसा पीजीटी में अलाउ किया गया है। अब यहाँ पर बात करते हैं, जैसा कि हमने बताया कि वैकेंसी आने वाला है। अब इसमें सा, सारे छात्र पूछते हैं कि सर कि चलिए वैकेंसी आ जाएगा तो हम तैयारी वगैरह करेंगे। तो तैयारी आखिर हम किस आधार पर करें? क्या पिछला 2016 का जो सिलेबस था, 2016 का जो सिलेबस है, जो पैटर्न है, क्या वही पैटर्न रहेगा या फिर इसमें कुछ बदलाव होगा? इसका उत्तर होगा कि इसमें कोई बदलाव नहीं होगा, नो चेंजेस। पीजीटी में भी देख सकते हैं कोई बदलाव नहीं हुआ। पीजीटी भी देखिएगा तो 2017 में पिछला बार वैकेंसी आया था, फिर 2023 में इसका वैकेंसी आ चुका है। देखिए पीजीटी में भी सारी पूरी प्रक्रिया जो है 2017 वाला पूरा हो चुका था, तभी जाकर नया वैकेंसी आया और उसमें भी सेम पैटर्न रखा गया, सिर्फ उसमें पीटी को हटा दिया गया, बस मेंस को लिया जा रहा है, और उसमें भी जो सिलेबस जो पहले था सेम वही रखा गया है, कोई उसमें बदलाव नहीं किया गया है। तो टीजीटी में भी कोई बदलाव नहीं किया जाएगा। तो सवाल उठता है कि इसमें क्या-क्या सिलेबस है और क्या-क्या हम लोग को पढ़ना है। तो चलिए हम लोग सबसे पहले पैटर्न और सिलेबस को समझते हैं। जो टीजीटी का जो परीक्षा होता है जेएसएससी के द्वारा जो कंडक्ट कराया जाता है, जैसा कि हमने बताया कि इसमें मिनिमम जो क्वालिफिकेशन चाहिए, मिनिमम ग्रेजुएशन प्लस बीएड होना चाहिए।
साथ ही इसमें जो छात्र फॉर्म भरेंगे, जैसे कि बहुत सारे छात्र पूछते हैं सर कि हम टीजीटी के लिए जो शिक्षक बनेंगे वो किस स्कूल में किस स्कूल में पढ़ाएंगे। तो टीजीटी के लिए जो नियुक्त होते हैं वो नाइन टेंथ स्कूल में पढ़ाने के लिए नियुक्त किए जाते हैं। जैसे पीजीटी आपका इलेवन ट्वेल्थ के लिए, उसी तरह झारखंड के जो स्कूल्स हैं, मिडिल स्कूल हैं, वहाँ पर नाइन टेंथ के लिए नियुक्त किए जाते हैं। अब यहाँ पर सवाल उठता है कि जैसे कि यहाँ पर जिस सब्जेक्ट में आपको अप्लाई करना है, जैसे कि कुछ छात्र बीएड किए हुए हैं इकोनॉमिक्स से, एसएसटी से, कोई मैथ से, कोई साइंस से, और उन्होंने ग्रेजुएशन में इकोनॉमिक्स लिया है, कोई COMMERCE लिया है, तो कोई मैथमेटिक्स से, तो कोई साइंस से, अलग अलग सब्जेक्ट से किए हुए हैं ग्रेजुएशन। तो हमारा आधार क्या रहेगा कि हम टीजीटी में कौन सा विषय सिलेक्ट करेंगे? तो क्या बीएड के आधार पर हम अपना सब्जेक्ट सेलेक्ट करेंगे या फिर ग्रेजुएशन के आधार पर? तो इसका उत्तर होगा कि आपका ग्रेजुएशन के आधार पर जो है आपको सिलेक्ट करना है। बीएड का सिर्फ आपके पास डिग्री होना चाहिए, ना कि उसमें देखना है कि क्या मेरा सब्जेक्ट है। ग्रेजुएशन निर्धारित करेगा कि आपको टीजीटी शिक्षक बनने के लिए कौन सा विषय में अप्लाई करना है। ये दो पॉइंट आपका क्लियर हो गया, मिनिमम क्वालिफिकेशन और दूसरा चीज़ कि आपका किस लेवल में आपको पढ़ाना है और किस तरह से आपको सब्जेक्ट अपना चयन करना है। तो जो ग्रेजुएशन का डिग्री है उसके आधार पर आपको चयन करना है। अब यहाँ पर बात करते हैं इसके सिलेबस और पैटर्न। पैटर्न आपका सेम रहेगा जो पहले था 2016 में, मतलब कोई चेंज नहीं आ रहा है जो छात्र कंफ्यूज करते हैं। पहले वाले से कोई मतलब नहीं है आपको, अभी जो हम बता रहे हैं उसको ध्यान रखिएगा जो कि पहले के आधार पर ही है। इसमें आपका टीजीटी जो परीक्षा ली जाएगी एक ही परीक्षा होगी, इसमें एक ही परीक्षा आपका लिया जाएगा जिसमें कि दो पेपर होंगे, पेपर वन और पेपर टू। पेपर वन और पेपर टू। पेपर वन जो होगा क्वालिफाइंग पेपर होगा, मतलब कि इसमें आपको सिर्फ क्वालिफाई करना है, 33% लाना है। इसके मार्क्स मेरिट लिस्ट के में काउंट नहीं किया जाएगा। पेपर टू जो होगा आपका मेरिट लिस्ट इसी से बनेगा, पेपर टू के आधार पर। तो पेपर वन में क्या पढ़ना है, पेपर टू में क्या पढ़ना है। तो पेपर वन में जो सिलेबस बनाया गया है इसमें GK plus Hindi, general Hindi इसको बोलते हैं, जनरल हिंदी, जिसमें कि जीके से 100 प्रश्न पूछे जाएंगे और जनरल हिंदी से 100 प्रश्न पूछे जाएंगे। तो टोटल 200 प्रश्न पूछे जाएंगे और हर एक प्रश्न एक अंक का होगा, तो 200 अंकों की यह परीक्षा होगी। अब इसमें सवाल उठता है कि जैसे जीके जनरल हिंदी तो समझ रहे हैं, उसमें पैसेज रहेगा, व्याकरण रहेगा, उसी से प्रश्न पूछा जाएगा। जीके में कौन कौन सा सब्जेक्ट रहेगा तो अभी थोड़ी देर बाद हम उसको चर्चा करेंगे। अब आ जाते हैं हम लोग यहाँ पर पेपर टू, जो आपका मेन पेपर है, क्योंकि यही आपका निर्धारित करेगा कि आपका सिलेक्शन हुआ फिर नहीं हुआ।
पेपर टू जो होगा आपका सब्जेक्ट स्पेसिफिक होगा। सब्जेक्ट स्पेसिफिक मतलब कि आप ग्रेजुएशन के आधार पर जिसमें फॉर्म भर रहे हैं, कोई छात्र ने डिसीजन लिया कि हम इकोनॉमिक्स में भरेंगे, मैथमेटिक्स में भरेंगे, तो उस सब्जेक्ट से यहाँ पर पेपर टू में प्रश्न पूछे जाएंगे। तो सब्जेक्ट स्पेसिफिक होता है और इससे कुल 150 प्रश्न रहेंगे और हर एक अंक जो, हर एक प्रश्न जो रहेगा दो अंकों का रहेगा, मतलब कि ये परीक्षा जो है वो 300 अंकों की होगी। ये 300 अंक निर्धारित करेगा कि आपका चयन हुआ या नहीं हुआ। क्लियर है यहाँ तक सभी को? तो ये 300 अंकों की। अब इसमें देखिएगा तो अलग अलग सब्जेक्ट होते हैं, जैसे कि इसमें कुछ सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन भी होता है पेपर टू में। पेपर टू में जो होता है सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन भी होता है। इस बार छात्र पूछ रहे सर क्या इस बार सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन हटा दिया जाएगा? तो अभी तक ऐसा कोई न्यूज़ नहीं है, ना कार्मिक विभाग, ना सरकार और ना ही जेएसएससी ने ऐसा कोई नोटिस या फिर कोई अनाउंसमेंट किया है। तो अभी तक हम मान के चलेंगे कि सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन इस बार भी रहेगा। सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन दो तीन सब्जेक्ट में है। पहला है आपका हिस्ट्री के साथ सिविक्स लेना होगा, दूसरा है आपका मैथ्स के साथ फिजिक्स रहेगा, और तीसरा जो रहेगा बायो के साथ केमिस्ट्री, बायोलॉजी के साथ केमिस्ट्री लेना पड़ेगा। जैसे कि यहाँ पर डेढ़ सौ प्रश्न पूछा जाएगा तो पचहत्तर प्रश्न, जब सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन की बात आती है तो ये डिवाइड हो जाता है, पचहत्तर इधर से पचहत्तर इधर से। जैसे कोई छात्र हिस्ट्री और सिविक्स लिया तो पचहत्तर हिस्ट्री से पचहत्तर सिविक्स से, कोई मैथ लिया पचहत्तर मैथ से पचहत्तर फिजिक्स से, पचहत्तर बायो से पचहत्तर केमिस्ट्री से। बाकी अन्य सब्जेक्ट जैसे कि होम साइंस हो गया, इकोनॉमिक्स हो गया, COMMERCE हो गया, इसके अलावा आपका और भी बहुत सारे सब्जेक्ट, इसमें देखिएगा तो बहुत सारे सब्जेक्ट होते हैं, तो उनसे 150 प्रश्न सिंगल सब्जेक्ट से पूछे जाते हैं। उसमें सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन बाकी में नहीं होता है, इन्हीं तीनों में होता है। इन सभी सिलेबस का अपना स्टैंडर्ड सिलेबस है जो आयोग ने जारी किया है और उसी के आधार पर आपको तैयारी करना है। हम क्या करेंगे कि अभी एक सीरीज चलेगा जिसमें कि जितने भी सिलेबस है, जितने भी सब्जेक्ट के जो सिलेबस है जो आयोग ने जारी किया है, उसके आधार पर डेली बेसिस पर आपको एक एक वीडियो उपलब्ध कराया जाएगा। ऐसे तो हमने पहले भी इसके सिलेबस डिस्कस किए हुए हैं जिसमें कुछ कुछ सब्जेक्ट के जैसे हिस्ट्री एंड सिविक्स का और COMMERCE का, इकोनॉमिक्स का और भी कुछ कुछ सब्जेक्ट के जो है सिलेबस हमारे चैनल पर मिलेंगे। लेकिन हम लोग क्या करेंगे, अभी एक नया और सीरीज स्टार्ट करेंगे जिससे कि जो नए छात्र हैं उनको ये बेनिफिट मिल सके कि हमें तैयारी किस तरह से करना है और आगे हम लोग को किस तरह से बढ़ना है। इनका अपना स्टैंडर्ड सिलेबस है, इसीलिए हम लोग इसमें सिलेबस में डिटेल में इस वीडियो में चर्चा नहीं करेंगे, अलग से वीडियो आपको डेली बेसिस पर उपलब्ध कराया जाएगा। अब पेपर वन में आते हैं, क्योंकि पेपर वन सभी के लिए कॉमन है।
पेपर वन, एक चीज़ और नोट कर लीजिएगा, जो हमने यहाँ पर दोनों पेपर के बारे में बताया, निगेटिव मार्किंग इसमें नहीं होता है। सही उत्तर दीजिएगा तो अंक दिए जाएंगे, गलत उत्तर देते हैं या फिर कोई उत्तर दिए नहीं देते हैं तो ना अंक दिए जाएंगे ना अंक काटे जाएंगे, मतलब इसमें निगेटिव मार्किंग नहीं होता है। पेपर वन, जैसा कि हमने बताया, पेपर वन से 200 प्रश्न रहेगा। थोड़ा पीजीसी से ये थोड़ा अलग हो जाता है, लेकिन हाँ सिलेबस अप्रोक्स सेम ही रहता है। अब यहाँ पर देखिए पेपर वन में दो सब्जेक्ट मुख्य रूप से है, एक जीके और एक सामान्य हिंदी। सामान्य हिंदी से 100 प्रश्न रहेगा, इसमें वही आपका पैसेज रहता है और व्याकरण। पैसेज और व्याकरण को मिलाकर 100 प्रश्न, बहुत ही सामान्य रहता है इसमें। कोई भी छात्र अगर 15 दिन, 20 दिन, एक महीने अगर अच्छे से पढ़ लेगा ये सामान्य हिंदी को, 100 में 80-70 मार्क्स आसानी से ला सकता है। तो 33% अंक लाना कोई बहुत बड़ा चैलेंजेस नहीं है, लेकिन इजी भी नहीं लेना है कि नहीं हम पढ़ेंगे ही नहीं, एग्जाम आ जाएगा तो एक हफ्ते में हम कर लेंगे, तो ऐसा कुछ मत कीजिएगा। एक घंटा ही, आधा घंटा ही समय जरूर देना है। जीके अपने आप में एक सब्जेक्ट नहीं है, इससे 100 प्रश्न पूछे जाते हैं। इसमें क्या क्या रहता है, तो इसमें जीएस सेक्शन सामान्य अध्ययन रहता है, जिसमें कि वही हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स और करंट अफेयर्स, इन सबसे पूछा जाता है। इसके अलावा इसमें आपका कंप्यूटर रहता है, साइंस रहता है, जनरल साइंस, वही फिजिक्स, बायोकेमिस्ट्री। इसके अलावा इसमें मैथ रीजनिंग होता है, मैथ्स रीजनिंग। इसके अलावा इसमें झारखंड जीके रहता है। तो ये सब सब्जेक्ट मिलाकर 100 प्रश्न यहाँ से पूछा जाएगा। इसकी भी तैयारी, इसमें भी कुछ प्रमुख सब्जेक्ट जैसे कि झारखंड जीके से अच्छे खासे प्रश्न आते हैं, तो ये हमको करना है। साइंस हो गया, कंप्यूटर हो गया, जीएस में अगर हिस्ट्री पॉलिटी अगर आपको अच्छे से करते हैं तो बिल्कुल आप आसानी से इसको पूरा कर सकते हैं। लेकिन अभी से ही डिसाइड नहीं करना है कि हमें इसमें से क्या छोड़ना है, हमें पूरी तरह से संपूर्ण सब्जेक्ट को तैयारी करके चलना है। हाँ, उसका हम लोग को ब्रीफ में ही अध्ययन करना है, डेप्थ में नहीं जाना है कि नहीं हम पूरा अगर पढ़ रहे हैं इतिहास तो प्राचीन इतिहास में क्या हुआ, प्रागैतिहासिक काल से लेकर आद्य ऐतिहासिक काल में, मतलब कि हर चीज़ों को डेप्थ में जा रहे हैं, और ऐसा कुछ नहीं करना है, समरी टाइप का पढ़ना है, क्योंकि यहाँ पर प्रश्न सीधे पूछे जाएंगे। जैसे कि पूछ दिया जाएगा जो हड़प्पा सभ्यता है उसका काल निर्धारण, जैसे कि कब से कब तक माना गया है, मौर्य मौर्य साम्राज्य के संस्थापक कौन थे, पुष्यमित्र शुंग किस वंश का संस्थापक था, तो ये सीधे प्रश्न पूछे जाते हैं, बहुत आसान प्रश्न रहता है। तो थोड़ा बहुत इसमें मेहनत करेंगे अभी से ही तो सारे सब्जेक्ट अच्छे से क्लियर भी होंगे और हमें उपयोगी भी होगा एग्जाम के आधार पर।
इसके लिए जैसा कि हमारे चैनल पर भी क्लासेस चल रहे हैं रेगुलर बेसिस पर, अभी देखिएगा तो पाँच बजे अमरजीत सर क्लास लेते हैं जो क्यूज सेशन कराते हैं, तो उसको भी करते रहिए। अब बोलिएगा सर ने तो पीजीटी के लिए है, पीजीटी और टीजीटी के सिलेबस में अंतर नहीं है, सेम है सिलेबस, सिर्फ यहाँ पर प्रश्न 200 पूछा जाएगा और वहाँ पर प्रश्न 100 पूछा जाएगा, बाकी सारी चीज़ें से, सेम है। यहाँ पर कंटेंट बढ़ जाते हैं, मतलब सॉरी कंटेंट ज़्यादा थोड़ा पढ़ना पड़ता है और वहाँ पर थोड़ा कम, क्योंकि 100 ही प्रश्न आएगा, लेकिन सिलेबस सब सेम है। तो एक भी हम तैयारी करेंगे तो मेरा दूसरा ऑलरेडी हो जाएगा। जो छात्र पीजीटी का तैयारी नहीं कर रहे हैं वो मेन टारगेट अपना लेके चले हैं पीजीटी है, क्योंकि पीजीटी में भी आपका पीजी होना चाहिए, तो टीजीटी आपके पास है ऑप्शन, तो आप शुरू से ही आज से ही अपना तैयारी प्रारंभ कर दीजिए। इसमें क्या करना है आपको कि हर एक टॉपिक को साथ में लेके चलना है। जैसे कि आप जहाँ से तो सिलेबस उसका क्या है वो हमें पता होना चाहिए। किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं तो सबसे पहले हमें उसका सिलेबस अच्छे से पता होना चाहिए, और अगर वो चीज़ आप करके आगे बढ़ते हैं, उसके अकॉर्डिंग रिसोर्सेज जुटाते हैं, तो आपको आगे तैयारी करने में कोई दिक्कत नहीं होगी। तो यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट अपडेट था उसमें सिलेबस चेंज होगा या नहीं होगा, पैटर्न चेंज होगा नहीं होगा, वो सारे हमने चर्चा कर दिए, तो कोई चेंजेस नहीं है और इसी के आधार पर आपको तैयारी करनी है। अब रही बात पेपर टू का, सिलेबस में जो अलग अलग सब्जेक्ट का है तो अलग अलग वीडियो के माध्यम से आपको उपलब्ध कराया जाएगा। अब आते हैं यहाँ पर, अभी तक हमने क्या क्या डिस्कस किया है। मिनिमम सॉरी सबसे पहले तो आपका वही था कि आपका नियुक्ति किस प्रकार और कब तक प्रारंभ होगी, वो डिस्कस कर लिया हमने। मिनिमम क्वालिफिकेशन, किस आधार पर आपको सब्जेक्ट का चयन करना है, और फिर सिलेबस एंड पैटर्न। अब आते हैं हम लोग यहाँ पर एज को लेकर, ये तो जिस चीज़ों तो अभी डिस्कस कर लिए हैं। एज को लेकर बहुत सारे छात्र पूछते हैं सर कि इतने सालों से परीक्षा नहीं हो रही तो हमारा तो एज चला गया, क्या फॉर्म नहीं भर पाएंगे। ध्यान रखिएगा, सबसे पहले तो जो रूल है कि मैक्सिमम कितने एज वाले इस फॉर्म को भर सकते हैं, मिनिमम तो आपको पता है इक्कीस वर्ष, मैक्सिमम के लिए क्या प्रावधान है, तो मैक्सिमम के लिए जनरल कैटेगरी के छात्रों के लिए चालीस वर्ष है, ओबीसी कैंडिडेट के लिए बयालीस वर्ष है, जो महिला अभ्यर्थी हैं ओबीसी और इसको ईडब्ल्यूएस भी बोल सकते हैं, जो महिला अभ्यर्थी हैं उनके लिए एक साल और इसमें बेनिफिट मिलता है, चाहे वो जनरल हो, ओबीसी हो या फिर ईडब्ल्यूएस हो। और एसटी एससी के छात्र हैं तो उनको 45 वर्ष का दिया गया है, चाहे वो महिला हो चाहे पुरुष हो, एसटी एससी मेल फीमेल 45 वर्ष। अब सवाल उठता है कि इसकी गणना कब से की जाएगी, क्या 1 जनवरी 2023 को, उस पर भी निर्भर करता है। जैसे पीजीटी में देखिएगा तो पिछले 3 से 4 साल का उसमें रिलैक्सेशन दिया गया है, मतलब कि 2019 में हमको एग्जैक्ट याद नहीं है कि उसमें मिनिमम कट ऑफ डेट कितना रखा गया था, लेकिन मान के चलिए टीजीटी में भी वही रखा जाएगा, मतलब चार पाँच साल का और छूट मिलेगा। मतलब कि अगर एक जनरल कैटेगरी का छात्र आज के डेट में अगर उसका एज पचास वर्ष भी है तो फॉर्म भरेगा, क्योंकि हमको जो काउंट करना है दो हज़ार उन्नीस जो कट ऑफ डेट रखा जाएगा उसके आधार पर काउंट करना है। दो हज़ार उन्नीस या फिर आपका जो दो हज़ार अठारह या दो हज़ार बीस रखा जाएगा उसके आधार पर काउंट कर रहा है, न कि आज के आधार पर। तो कट ऑफ डेट रहता है उसके आधार पर। तो ये मैक्सिमम हो गया, और ये मैक्सिमम काउंट कब करना है, जो कट ऑफ डेट देगा मैक्सिमम के लिए उसके आधार पर काउंट करना है। तो जो छात्र चिंतित थे उनको चिंता करने की जरूरत नहीं है, आपको भी बिल्कुल मौका मिलेगा। कुछ आप फोन करके बोलेंगे सर कि मेरा चालीस वर्ष पूर गया है, तो आज ना पूरा है, आपका प्रीवियस डेट के आधार पर कट ऑफ रखा जाएगा, तो इसलिए चिंता नहीं करना है। आपको भी अभी एक दो साल अभी टाइम है, बिल्कुल आप फॉर्म भर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगा। और जो छात्र नए कैंडिडेट है जिन्होंने अभी बीएड किया हुआ है, तो आपको हमने बता दिया जिनका सेकेंड ईयर बीएड है वो बिल्कुल भर सकते हैं, फर्स्ट ईयर वाले नहीं भर सकते हैं। इसके अलावा जिनका ग्रेजुएशन पूरा हो चुका है वही फॉर्म भर सकते हैं, और जो अपना करंट वगैरह तैयारी कर रहे हैं बिल्कुल आप फॉर्म भर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पर। तो आज के वीडियो में बहुत सारी चीज़ों को हमने यहाँ पर डिस्कस किया है। अब इसमें फाइनली जो है आपका सब्जेक्ट टू, जो पेपर टू है आपका, उसका क्या क्या डिटेल में सिलेबस रहेगा, एक एक करके हम वीडियो उपलब्ध कराएंगे, जिससे कि आप अपनी तैयारी अभी से ही प्रारंभ करें। और तैयारी करने के लिए क्या क्या आपको करना है, सबसे पहला चीज़ तो धैर्य रखना है। अभी यहाँ पर वीडियो डालेंगे तो बहुत सारे सिर्फ छात्र कमेंट करेंगे सर कि ये न्यूज़ सुन ही रहे हैं, सुन रहे हैं, तो सुन रहे हैं तो एक बार और सुनना पड़ेगा और इस बार तैयारी करने में लग जाना है आपको। एग्ज़ाम बिल्कुल होगा, नोटिफिकेशन आएगा और एग्ज़ाम जरूर होगा, एक चीज़ हमेशा ध्यान रखिएगा। अब देखिए दो हज़ार सोलह में जो फॉर्म नहीं भरे हैं या फिर अच्छे से तैयारी नहीं करें, भले ही सात आठ साल बाद उनको नियुक्ति मिल रही है, पाँच से छः साल नियुक्ति मिल तो रही है जिन्होंने अच्छे से तैयारी किया, और जिन्होंने फॉर्म ही नहीं भरा, जिन्होंने ईजी नहीं मतलब ईजी लिया कि नहीं अरे ऐसा ही आते रहता है जेएसएससी फॉर्म, एग्जाम होगा नहीं, रिजल्ट नहीं आएगा, केस चला जाएगा कोर्ट में। लेकिन देखिए फाइनली उनकी नियुक्ति हो गई, कोर्ट में भी केस गया, सब चीज़ हुआ, लेकिन नियुक्ति तो हो गई ना, उनको रोजगार मिल गया, शिक्षक बन गए, जो उनका मुख्य उद्देश्य था जीवन का वो पूरा हो गया। अगर आप इस चीज़ को इग्नोर करिएगा तो पता चलेगा कि नहीं, पाँच साल और वेट कीजिए, पाँच साल बाद फिर वैकेंसी आएगी, क्योंकि झारखंड में वैकेंसी बारंबार नहीं आती है। तैयारी आपको करते चलना है। सिलेबस को हमेशा ध्यान में रखना है तैयारी करने के लिए, और सिलेबस के आधार पर ही टू द पॉइंट से आपको स्टार्ट करना है। जो भी आपको सिलेबस में दिया हुआ है हर एक टॉपिक को कवर कीजिएगा, चाहे वो पेपर वन हो पेपर टू हो। मेन जो आपका पेपर टू है, पेपर टू के आधार पर रिजल्ट बनेगा। पेपर वन जैसा कि हमने बताया एक दो महीने भी उसकी तैयारी अच्छे से करते हैं तो बिल्कुल हो जाएगा। अभी से आप एक आधा घंटा भी एक घंटा भी आप समय देते हैं तो पेपर वन आपका आसानी से हो जाएगा। मेन आपको टाइम देना जो है आपका पेपर टू पर देना है, आपका जो अपना सब्जेक्ट है, रिजल्ट बिल्कुल होगा। इस बार एक दो अंक या फिर एक दो प्रश्न की वजह से पीछे नहीं रहना है, बल्कि हमको आगे जाना है।
क्लियर है? आप हमारे संस्थान के साथ जुड़कर भी अपनी तैयारी संपूर्ण कर सकते हैं। और अभी टीजीटी हाई स्कूल के लिए अगर देखिएगा तो बहुत ही कम फीस में आपको संपूर्ण तैयारी कराई जाएगी। चार हज़ार चार हज़ार आठ सौ में आपका पेपर टू का, और दोनों पेपर करते हैं तो सात हज़ार में आपका संपूर्ण तैयारी आपका हो जाएगा, पेपर वन प्लस पेपर टू। इसमें आपको लाइव क्लास, लाइव क्लास का रिकॉर्डिंग, NOTES, टेस्ट, साथ ही इसमें आपको क्विज वगैरह, डाउट सेशन वगैरह सारी चीज़ कराई जाएगी और क्लास की वैलिडिटी भी एक साल रहेगी। और एग्जाम अगर जरूरत पड़ा तो उसको बढ़ाया भी जाएगा, ऐसा नहीं कि आपसे तुरंत फिर फीस मांगा जाएगा, बिल्कुल ऐसा नहीं। हमारी पर्पस रहेगी कि आप एग्जाम निकालें और एक ही बार में आपका सिलेक्शन हो। साथ ही इसमें आपका सारे फैसिलिटी एक ही जगह मिलेगा कि आपको इधर उधर फिर ये डाउनलोड करना है, कल वो डाउनलोड करना है, कुछ ऐसा कुछ नहीं करना पड़ेगा। एप्लीकेशन में सारा अरेंज करके रहेगा, आप एक एक करके आप उसको देख सकते हैं। आसानी है, बहुत ही ईजी टू यूज़ है, ईजी टू मतलब कि आप उसको आसानी से यूज़ कर सकते हैं कोई भी छात्र। ऑफलाइन क्लासेस के जैसा रहेगा, कोई डाउट हुआ क्लास में तुरंत आप बात कर लीजिए टीचर से, ऐसी फैसिलिटी हमारे ऐप पर है। कोर्सेज को ज्वाइन करने के लिए जो हमारा SVAROOP Learning App है इसको आपको डाउनलोड करना है गूगल प्ले स्टोर से, और स्टोर में जाकर कोर्सेज को आप परचेस कर लीजिए, या फिर जो स्क्रीन पर नंबर दिख रहा है उस पर भी आप कॉन्टैक्ट करके आप अपना एडमिशन करा सकते हैं। इसके अलावा जो जेटेट के छात्र जो तैयारी कर रहे हैं, जेटेट के लिए भी आप यहाँ पर जुड़ सकते हैं, क्योंकि जेटेट और सहायक आचार्य का भी आने वाला है, जेटेट जो सुपर टेट है वो भी आने वाला है, और नया जेटेट भी जल्दी परीक्षा इसका लिया जाएगा। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, बहुत सारी चीज़ों का आज हमने डिस्कस किया है। बाकी अब पेपर टू का एक एक करके हम लोग सिलेबस भी आगे चर्चा करते रहेंगे। तो मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए बस इतना ही। Thank you everyone.